Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों के साथ एक स्पेशल कैटेगरी बेस्ड कॉइन के बारे में बात करने आया हूं। दोस्तों, आप लोगों ने मेरे metaverse की काफी सारी वीडियोस देखी होंगी और metaverse की स्टार्टिंग की वीडियोस में मैंने आप लोगों को metaverse की जब हिस्ट्री के बारे में वीडियो बनाई थी तो वहां पर बताया था कि कैसे वेब का कंसेप्ट पूरे वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस किया गया। स्टार्टिंग से हम लोग वेब वन में थे, धीरे धीरे जब सोशल मीडिया का टाइम आया तो वेब टू आ गया और अब जब क्रिप्टो करेंसी का टाइम आ चुका है तो वहां पर web 3 लॉन्च हुआ। और web 3 का जो पूरा का पूरा कंसेप्ट है, वर्ल्ड वाइड वेब का जो web 3 है उसका पूरा का पूरा जो कंसेप्ट है वो डेवलप किया गया पूरा का पूरा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर। तो आप भी जानते हैं क्रिप्टो करेंसी मार्केट भी पूरी की पूरी डेवलप की गई है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे, और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की जो फोर्थ जनरेशन है वो है metaverse. अब ब्लॉकचेन की फोर्थ जनरेशन metaverse का तो एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा टाइम आने वाला है, क्योंकि आप सब लोग जानते हो एक नया थ्री डी वर्चुअल वर्ल्ड जिसमें वर्ल्ड के सारे बिगेस्ट ब्रांड, चाहे आप लोग गूगल की बात करो, सिस्को की बात करो, या फिर आप इंटेल की बात करो, फेसबुक की बात करो, माइक्रोसॉफ्ट की बात करो, निविडिया की बात करो, ऐसे बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स जो है वो आज metaverse को डेवलप करने में लग चुके हैं, क्योंकि metaverse एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, इसे कोई भी डेवलप कर सकता है। तो आज ये वर्ल्ड के बिगेस्ट ब्रांड metaverse को डेवलप कर चुके हैं। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों को एक चीज और समझनी है कि metaverse का भी बेस क्या होगा। मतलब अगर आज मैं बात करूं metaverse के जो जितने भी सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स हैं उनका अपना बेस क्या है। metaverse के मोस्टली क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स, मोस्टली क्या सारे के सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स जो है वो web 3 के ऊपर ही बेस्ड रहेंगे। तो यहां पर एक और स्पेशल कैटेगरी निकल के आती है कि web 3 बेस्ड कॉइन कौन से हैं, web 3 बेस्ड क्रिप्टोज कौन से हैं। तो आज आप लोगों के सामने web 3 के कुछ क्रिप्टोज के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं, जहां पर अगर आप web 3 की कैटेगरी की बात करते हो तो web 3 में सबसे बड़ा नाम आता है polkadot का। polkadot आप भी जानते हो, अगर आप लोग कॉइन मार्केट कैप पर जाओगे तो आज की डेट में भी अगर आप polkadot को देखो तो polkadot world wide eleventh rank पे है और कहीं ना कहीं पर ब्लॉकचेन की थर्ड जनरेशन का सबसे बड़ा एग्जाम्पल polkadot और पॉलीगॉन मैटिक है। तो polkadot जो खुद एक ब्लॉकचेन बेस्ड कॉइन है वो web 3 का सबसे बड़ा क्रिप्टो प्रोजेक्ट माना जाता है। polkadot खुद की ब्लॉकचेन, और कहीं ना कहीं पर polkadot को आज के टाइम पर इथेरियम किलर भी बोला जाता है, क्योंकि polkadot सच में इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इतना बड़ा नेटवर्क बेस्ड प्रोजेक्ट, कहीं ना कहीं पर polkadot इथेरियम किलर सच में है। और आज की डेट में अगर मैं polkadot के प्राइस की कैलकुलेशन करूं तो सिर्फ और सिर्फ 1300 की रेंज में आप लोगों को आज polkadot मिलता है, जो शायद आज से ठीक 10-12 दिन पहले लगभग आपको 2200 या 2300 की रेंज में देखने को मिल रहा था। यानी कि अगर मार्केट थोड़ी सी अब हाई पकड़ती है, मार्केट जैसी पॉजिटिव जाती है, तो polkadot आपको दोबारा से 2000 से 2500 की सीरीज में दिखता हुआ मिलेगा। सीधा सीधा बेनिफिट आप लोगों को एक क्रिप्टो कॉइन से ही हो जाएगा, polkadot. यहीं पर web 3 का अगर मैं दूसरा मोस्ट पॉपुलर प्रोजेक्ट की बात करूं तो वो निकल के आता है chainlink, जिसको आप स्मॉल फॉर्म में लिंक बोलते हो। तीसरा helium, फोर्थ file coin, और एक और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट निकल के आया इसी के बाद फिफ्थ पोजीशन पर, जिसका नाम है theta network. Theta network आप लोग भी जानते हो, जब आप लोग कॉइन मार्केट कैप पे metaverse की कैटेगरी में जाते हैं तो metaverse की कैटेगरी में मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि जो, जो टॉप metaverse के 5 कॉइन्स हैं, वहां पर भी अगर आप देखो तो आज की डेट में भी metaverse में थर्ड जो टॉप टोकन माना जाता है वो theta network माना जाता है। और मैंने आपको हमेशा बोला है कि पहले 5 पर जरूर फोकस करो, डिसेंट्रलैंड माना, the sandbox, theta network, XI infinity और enjincoin, ये पहले 5 हैं। इसके अलावा गाला गेम, मेटा हीरो और बहुत अच्छे ऑप्शन है, लेकिन पहले 5 क्रिप्टो प्रोजेक्ट पर आपको जरूर ध्यान देना है, क्योंकि ये 5 वो प्रोजेक्ट हैं जो metaverse के थ्री डी वर्चुअल गेमिंग में, metaverse के थ्री डी वर्चुअल एस्टेट्स में बहुत अच्छा खासा प्लेटफॉर्म पर परफॉर्म कर रहे हैं। तो आज अगर मैं बात करूं web 3 बेस्ड कॉइन में तो theta network भी फिफ्थ पोजीशन पर यहां पर है, metaverse में भी थर्ड पोजीशन को होल्ड करके बैठा है। और यहीं पर आप लोगों का एक बहुत ही प्यारा कॉइन bittorrent, bittorrent के ऊपर मैं अभी फिलहाल मैंने वीडियो बनाई भी थी कि bittorrent अब नया आ चुका है बीटीटीसी। तो ये भी bittorrent अगर आप देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड जहां पर आप लोग डाउनलोडिंग की फैसिलिटी उठा रहे हो पिछले 20 सालों से, वो भी web 3 की कैटेगरी के अंदर सेवंथ पोजीशन को होल्ड करके बैठा है। उसके बाद स्टैक्स का ऑप्शन है, बेसिक अटेंशन टोकन है, फिर एयरवेयर्स है, तो ऐसे बहुत सारे टोकन हैं जो web 3 crypto coins के बेस पे हैं। पर जो चीजें मैंने आप लोग को metaverse के टाइम पे बोली थी वही चीजें मैं आपको web 3 की कैटेगरी में बोल रहा हूं। हमेशा हर कैटेगरी के पहले 5 क्रिप्टो प्रोजेक्ट पर जरूर फोकस करो। जैसे metaverse के 5 प्रोजेक्ट अगर ये है टॉप के, तो यहां पर 5 प्रोजेक्ट टॉप के निकालो web 3 के, Polkadot, chainlink, helium, Filecoin और theta network. इन दोनों में कॉमन देखो, इन दोनों में कॉमन आता है theta network, और एक सबसे स्मॉल वैल्यू का कॉइन कौन सा आता है वो आज के टाइम में निकल के आ रहा है btt. तो अब आप यहां से स्कोप बना सकते हो। और आपको सबसे बड़े मजे की बात बताऊं, आप लोगों को कंफ्यूजन की भी टेंशन नहीं है कि आपको एच एन टी कहां से बाय करना है, लिंक कहां से बाय करना है या फिल कहां से बाय करना है। ये सारे के सारे क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स आप लोगों को, जितने भी web 3 के क्रिप्टो प्रोजेक्ट्स हैं आज की डेट में इंडियन एक्सचेंज sun crypto के ऊपर अवेलेबल है। तो आप लोग इजीली जाकर sun crypto को इंस्टॉल कीजिए और sun crypto में इन सारे कॉइन्स को भी बाय आप कर सकते हैं अगर आपका web 3 बेस्ड कॉइन में इंटरेस्ट बनता है तो। आप लोगों को sun crypto को इंस्टॉल करने के बाद अगर आप चाहें मेरा रेफरल लिंक शेयर करना या आप चाहते हैं कि मेरा जो रेफरल कोड है अगर आप उसको शेयर करेंगे तो आप मेरे को भी थोड़ी बहुत सपोर्ट करेंगे। तो मैंने अपना जो रेफरल कोड है वो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के साथ शेयर कर रखा है। जाइए sun crypto को इंस्टॉल कीजिए और कहीं ना कहीं पर web 3 कॉइन का भी एक अच्छा बेनिफिट उठा लीजिए। Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.